नमस्ते बच्चों। बच्चों, आपने बंदर की कहानी सुनी है, जिसमें दो बिल्लियों का झगड़ा रोटी के लिए होता है? तो बंदर न्याय करने बैठता है। न्याय के लिए लोग न्यायालय जाते हैं। न्यायालय में न्याय की मूर्ति के आंखों में पट्टी बंधी रहती है और वो हाथ में तराजू पकड़े रहती है। तराजू के दोनों पलड़े सम पर रहते हैं। इसका अर्थ यह है कि न्यायाधीश की दृष्टि में सब बराबर रहते हैं, इसलिए उसका न्याय निष्पक्ष रहता है। निष्पक्ष का अर्थ है जिसमें पक्षपात ना हो। इस एकांकी में ऐसे ही न्याय का वर्णन किया गया है। न्याय को इंसाफ भी कहते हैं। आइए आज हम कक्षा चौथी के पाठ चौबीस इंसाफ एकांकी को पढ़ेंगे। इस एकांकी में कुछ पात्र भी हैं। इसमें पहला पात्र है अली। अली बगदाद का एक नाई है। हसन। हसन बगदाद का एक लकड़हारा है। इसमें खलीफा भी है। खलीफा बगदाद का सम्राट, सम्राट यानी राजा। एक नौकर भी है। इसमें नौकर दरबान के रूप में है, तो राजा का दरबान है। पहला दृश्य, स्थान बगदाद की एक सड़क पर अली नाई की दुकान। समय दोपहर। अली नाई अपनी दुकान पर बैठा अपना उस्तरा पैना कर रहा है। अपने गधे पर लकड़ी लादे लकड़हारे हसन का प्रवेश। हसन, लकड़ी ले लो लकड़ी, अच्छी सूखी लकड़ी ले लो। अली, ओ लकड़हारे, अरे भाई लकड़हारे, इधर आना। हसन अपने गधे को रोककर अली के पास आता है। भाई साहब, क्या आपने मुझे आवाज़ लगाई थी? क्या आपको लकड़ी चाहिए? अली, हाँ भाई, बुलाया तो इसीलिए है। लकड़ियाँ सूखी हैं, गीली तो नहीं है? हसन, अजी साहब, आप खुद देख लीजिए, ऐसी सूखी और ऐसी अच्छी लकड़ी किसी के पास नहीं मिलेगी। अली, ठीक है, मैं तुम्हारी बात का भरोसा किए लेता हूँ। इस गधे पर लदी सारी लकड़ियों का कितना दाम चाहिए? हसन, सारी लकड़ियों का दाम पाँच शकाल है। बच्चों, शकाल का अर्थ होता है बगदाद में चलने वाली मुद्रा। जैसे अपने भारत में रुपए चलते हैं ना, वैसे बगदाद में शकाल चलता है। अली, पाँच शकाल है तो ज़्यादा, पर चलो मुझे मंजूर है। गधे पर की सारी लकड़ियों का दाम पाँच शकाल तुम्हें मिलेगा। उतारो लकड़ी। हसन, ठीक है, मैं अभी लकड़ियाँ उतारता हूँ। हसन गधे पर से लकड़ियाँ उतारकर दुकान के सामने लगा देता है। लीजिए, मैंने सारी लकड़ियाँ उतार कर रख दी, अब आप दाम चुका दीजिए। अली, तुमने गधे पर रखी सारी लकड़ियाँ उतार कर रख दी ना? हसन, जी हाँ, सब लकड़ियाँ उतार दी। हाथ कंगन को आरसी क्या, आप खुद देख लीजिए। अली, ठीक है, मैं भी देख लूँ। दुकान से उतरकर गधे के पास जाता है। गधे की पीठ पर लकड़ी की बनी काठी को देखकर, अरे यह क्यों नहीं उतारी, यह भी तो लकड़ी ही है। हसन, हुजूर यह लकड़ी की तो है, लेकिन यह गधे की काठी है, जिन है, यह जलाने के लिए थोड़े ही है। अली, मियाँ लकड़हारे, जो बात तय हुई थी उसे याद कीजिए। मैंने कहा था कि गधे पर की सारी लकड़ियों का दाम पाँच शकाल होगा, यह भी तो लकड़ी की ही है, इसे भी उतारिए। हसन, अजी साहब, क्यों गरीब आदमी के साथ ठिठोली करते हो? मेरा और अपना समय आप क्यों बर्बाद कर रहे हैं? मुझे दाम दीजिए जिससे मैं अपने घर जाऊं। अली, देखो दोस्त, यह ठिठोली और मजाक की बात नहीं है। जो सौदा हुआ है उसे आप भी निभाइए और मैं भी निभाऊंगा। जब तक यह काठी उतार कर यहाँ नहीं रखते तब तक मैं एक शकाल भी नहीं दूंगा। हसन क्रोध में भरकर, यह आप क्या कह रहे हैं? आप तो पक्के धोखेबाज लगते हैं। क्या आज तक किसी ने काठी भी लकड़ियों के साथ बेची है? अली हाथ में एक लकड़ी उठाकर, अबे बदतमीज, तुझे बोलने का भी ढंग नहीं मालूम, मुझे गालियां बक रहा है, यह ले, यह ले तेरा दाम। अली हसन को लकड़ी से मारता है। हसन बचता हुआ भागता है। अली गधे की पीठ से काठी उतार लेता है और अपनी दुकान पर जाकर बैठ जाता है। हसन थोड़ी देर में अपने गधे को ले जाता है। अब दूसरा दृश्य।
स्थान खलीफा का दरबार। खलीफा एक ऊँचे सिंहासन पर बैठे हैं। आसपास सिपाही, मुंसिफ आदि बैठे हैं। मुंसिफ यानी न्यायाधीश। दरबान आता है। दूसरा दृश्य है दरबान। हुजूर, द्वार पर एक फरियादी आया है। कहता है, मेरे साथ अन्याय हुआ है। खलीफा, उसे अंदर आने दो। हसन अंदर आता है। हसन, जहाँ पना इंसाफ कीजिए। खलीफा, बोलो क्या बात है, किसने तुम्हारे साथ बेइंसाफी की है? हुजूर, मैं लकड़ी बेचने के लिए देहात से आया था। बाजार में जब मैं अली नाई की दुकान के पास से गुजरा तो उसने लकड़ी का सौदा किया। मैंने सारी लकड़ी पाँच शकाल में देना मंजूर कर लिया। पाँच शकाल में लकड़ियों के साथ उसने काठी भी उतार ली, मुझे मारा और दाम भी नहीं दिया। खलीफा, उसने काठी क्यों उतार ली? हसन, हुजूर, वह कहने लगा कि काठी लकड़ी की बनी है, इसलिए मेरे सौदे में आती है। खलीफा, तो काठी लकड़ी की बनी थी? हसन, जी हाँ जहाँ पना। खलीफा, भाई उसने तुम्हारे साथ धोखा तो किया, लेकिन उसका कहना भी ठीक है। कानून के तहत उसके खिलाफ कुछ नहीं किया जा सकता, लेकिन तुम्हारे साथ बेइंसाफी तो हुई है। अच्छा, इधर आकर मेरी बात सुनो। हसन खलीफा के पास जाता है। खलीफा उसके कान में कुछ कहते हैं। हसन बाहर चला जाता है। तीसरा दृश्य, अली अपनी दुकान में बैठा अपना उस्त्रा तेज कर रहा है। हसन का दुकान में प्रवेश। अली पहचान कर, क्यों भाईजान, कैसे आए? पुरानी बात भूल जाइए, क्या आपको हजामत बनवानी है? हसन, दोस्त अली, उस दिन तो गलती मेरी ही थी, मुझे उसका नतीजा मिल गया। मैं तो आज हजामत बनवाने आया हूँ। मेरा एक साथी और है, उसकी भी हजामत बनानी है। अली, अरे भाई आओ आओ, हजामत बनाना तो मेरा पेशा ही है। हसन, दोनों की हजामत बनाने की मजदूरी क्या होगी? अली, दोनों की हजामत के लिए एक शकाल दे दीजिए। हसन, ठीक है, पहले मेरी हजामत बना दीजिए। अली हसन के बाल काटता है। बाल काट कर अली, लीजिए आपकी हजामत बन गई, अपने साथी को भी बुला लीजिए। हसन, मैं अभी उसे लेकर आता हूँ।
बाहर जाता है और गधे की रस्सी पकड़े हुए उसे अंदर ले आता है। हसन, लो भाईजान, मेरा साथी भी आ गया, इसकी हजामत भी बना दीजिए। अली, अरे क्या गधे के बाल कटवाएगा? हसन, जी हाँ, यही तो मेरा साथी है, इसी के तो बाल कटवाने हैं। अली, या अल्लाह, यह क्या कहता है? अरे बेवकूफ़, क्या कभी गधे के भी बाल काटे जाते हैं? तूने फिर बेवकूफ़ी की बात की। पहले मेरे हाथों मार खा चुका है, भाग यहाँ से, नहीं तो हड्डी पसली तोड़कर रख दूंगा। हसन, भाईजान, इसमें मारने पीटने की क्या बात है, सौदा तो सौदा ही होता है। अली, अबे कानून मत बघार, यहाँ से सीधे भाग जा, जल्दी कर। हसन, अच्छा जाता तो हूँ, पर गरीब को सताना ठीक नहीं है। चौथा दृश्य, स्थान खलीफा का दरबार। खलीफा अपने सिंहासन पर बैठे हैं। हसन उनके सामने हाजिर होता है। खलीफा, क्यों भाई, क्या तुमने मेरे कहे मुताबिक काम किया? हसन, जी हाँ जहाँपना, आज अली नाई ने मेरे और मेरे साथी के बाल एक शकाल में काटना मंजूर किया था। उसने मेरे बाल तो काट दिए, पर मेरे साथी के बाल नहीं काटे और मुझे और मेरे साथी को अपनी दुकान से बाहर निकाल दिया। खलीफा, ठीक है, अब तुम्हारे साथ इंसाफ होगा। एक सिपाही से, अली नाई को फौरन दरबार में हाजिर किया जाए, उससे अपने सारे औजार भी साथ लाने को कहा जाए। सिपाही जाता है। थोड़ी देर में वह अली नाई को अपने साथ लेकर आता है। अली, जहाँ पना मेरे लिए क्या हुक्म है? खलीफा, क्या तुम्हारा ही नाम अली नाई है? अली, जी हाँ जहाँ पना। खलीफा, तुम्हारे खिलाफ यह आदमी आरोप लगा रहा है कि तुमने आज सुबह इसके तथा इसके साथी के बाल काटने का सौदा किया था, परंतु बाद में तुम मुकर गए। क्या यह सच है? अली, सरकार, मैंने इसके बाल काट दिए, लेकिन अपने साथी के रूप में एक गधे को ले आया। आप ही सोचिए हुजूर, क्या कभी गधे की भी हजामत होती है? खलीफा, तुम ठीक कहते हो, गधे की हजामत कभी नहीं होती। पर क्या तुमने कभी यह भी सुना है कि गधे पर रखी काठी भी लकड़ियों में गिनी जाती है? अगर यह ठीक है तो गधा भी आदमी का साथी हो सकता है और उसके भी बाल बनवाए जा सकते हैं। अली चुप रहता है।
खलीफा, अब अच्छा यही है कि इस गधे के सारे बाल इसी समय साफ कर डालो। अली मुंह लटकाए बाहर जाता है और गधे पर पहले साबुन मलता है और फिर उसके बाल काटता है। गधे की हजामत बनाने के बाद वह अंदर आता है। अली, हुजूर मैंने आपके हुक्म का पालन कर दिया। खलीफा, देखो अली, भला आदमी कभी गरीब को नहीं सताता। आइंदा के लिए मेरी बात गांठ बांध लेना। अली नाई खलीफा को सलाम करके जाता है। खलीफा हसन से, हसन भाई इधर आइए। अली ने आपके साथ जो बदसलूक किया उसका नतीजा तो उसे मिल गया। तुम्हारी काठी का दाम तुम्हें मिल जाएगा। खजांची से, खजांची हसन को दस मोहरे दे दी जाएं। हसन बहुत प्रसन्न होता है। वह मोहरे लेकर खलीफा को दुआ देता हुआ चला जाता है। तो बच्चों, अभी आपने इंसाफ एकांकी को पढ़ा। अब इस पाठ के अभ्यास कार्य को देखते हैं। नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर लिखो। प्रश्न पहला है, अली ने हसन के गधे पर रखी सारी लकड़ियों का दाम कितना लगाया? तो इसका उत्तर है, अली ने हसन के गधे पर रखी सारी लकड़ियों का दाम पांच शकाल लगाया। अब अगला प्रश्न है, अली और हसन में झगड़ा किस बात पर उठा? तो इसका उत्तर है, अली और हसन में झगड़ा गधे की पीठ पर बने काठी को लेने के लिए उठा। अगला प्रश्न है, लकड़ी की काठी की बात पर खलीफा ने न्याय करने के बाद क्या कहा? तो इसका उत्तर है, खलीफा ने न्याय करने के बाद कहा, देखो अली, भला आदमी कभी किसी गरीब को नहीं सताता। आइंदा के लिए मेरी बात गांठ बांध लो। अगला प्रश्न है, नीचे लिखे प्रश्नों के चार विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प चुनकर लिखो। क है, अली के द्वारा लकड़ियों के साथ लकड़ी की काठी मांगना नियमानुसार क सही था, ख गलत था, ग पता नहीं, घ सोचकर। तो इसका उत्तर है गलत था। अब अगला है, अंत में अली को हसन के गधे की हजामत बनानी पड़ी। क, स्वयं की मर्जी से। ख, हसन के कहने पर। ग, खलीफा के कहने पर। और घ, दरबान के कहने पर। तो इसका उत्तर है खलीफा के कहने पर। अब अगला प्रश्न देखते हैं। इन शब्दों के हिंदी में समान अर्थ वाले शब्द लिखो। समान अर्थ वाले शब्दों को और क्या कहते हैं बच्चों? समानार्थी शब्द। तो यहाँ हम इन शब्दों के समान अर्थ वाले शब्द भी देखेंगे। तो पहले यहाँ जो शब्द दिए हैं उनको देख लेते हैं। मंजूर, हाजिर, खुद, गरीब, खिलाफ। दो हमने इसका उत्तर बनाने के लिए पहले दो खंड बनाए हैं। एक में शब्द लिखे हैं और एक खंड में हमने समान अर्थ वाले शब्द लिखे हैं। तो यहाँ मंजूर, मंजूर का अर्थ होगा स्वीकार। हाजिर, हाजिर का अर्थ होता है उपस्थित। खुद, खुद का समान अर्थ वाला शब्द क्या होगा? स्वयं। गरीब, गरीब का निर्धन। खिलाफ, खिलाफ का विरुद्ध। अगला प्रश्न है, आदर सूचक शब्दों का प्रयोग करते हुए दिए गए वाक्यों को फिर से लिखो। क है, जो सौदा हुआ है उसे तुम भी निभाओ। इसका आदर सूचक वाक्य बनेगा, जो सौदा हुआ है उसे आप भी निभाइए। ख, तुम खुद देख लो। अब इसका आदर सूचक वाक्य बनेगा, आप खुद देख लीजिए। अगला है, अरे क्या गधे के बाल कटवाएगा? अब इसका आदर सूचक वाक्य होगा, अरे क्या गधे के बाल कटवाओगे? अगला है, यह क्या कहता है? इसका आदर सूचक वाक्य होगा, यह क्या कहते हो? तो बच्चों, अभी आपने अभ्यास कार्य किया। अब मैं आप लोगों को घर से करके लाने के लिए ये गृह कार्य दे रही हूँ। इसे आप लोग घर से करके लाएंगे। तो इसका पहला प्रश्न है, अली ने लकड़ियों के साथ काठी भी ले ली। तुम्हारी राय में अली का काम उचित था या अनुचित? अगला प्रश्न है, इंसाफ एकांकी का सारांश अपने शब्दों में लिखो। अगला प्रश्न है, अपनी बोली की कोई एक कहावत अर्थ सहित लिखो और उसे उचित प्रसंग में अपने वाक्य में प्रयोग करो। अगला प्रश्न है, तुम्हारे आसपास के लोग अपने झगड़े सुलझाने कहाँ जाते हैं? अपने बड़ों से पूछकर उसके बारे में लिखो। अगला प्रश्न है, इस एकांकी का शीर्षक है इंसाफ। क्या इसका कोई और भी शीर्षक हो सकता है? सोच कर लिखो। तो बच्चों, आपको ये करके लाना है। अगली कक्षा में हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।